वही कश्मीर के पुलवामा जिले के निहामा छेतर में सुमवार सुबह से आतंकियों के साथ सुरक्षा बलो की मुद्भेड जारी है दोनों तरफ से फाइरिंग जारी है अभी सुरक्षा बलो ने आतंकियों को घेर रखा है दो आतंकियों के छिपे होने की खबर है पोलिस अधिकारी ने बताया कि पोलिस और सेना की एक जॉइन टीम ने निहामा में घिराबंदी और सर्च उपरेशन शुरू कर दिया है इसी दौरान छिपे हुए आतंकियों ने उन पर हमला कर दिया इसके बाद दोनों तरफ से फाइरिंग शुरू हुई और मुदभेड में घिरे एक आतंकी की पहचान रियास डार के रूप में हुई है उसके परिवार को मुदभेड स्खल पर बुलाया गया है ताकि उनके कहने पर बस सरेंडर कर दे कटना को लेकर अभी और भी जानकारी आना बाकी है